हाई वियर्स सभी प्रेक्षक महासे को नमस्कार आज हमें शाजिया फातिमा जी लिव लाइफ हॉस्पटल के कॉस्मेटिक फिजिशन डॉक्टर जी नमस्कार कैसे आप मैं बहुत अचाहूं और आपने हर एक एपिसोड में बहुत सारे अच्छी बात बताए हमारे प्रेक्षक महासे के लिए उसके वास्ते धन्यवाद पहले आपको और डॉक्टर जी अपन अगर देखे तो पब्लिक में जो कॉमन एक प्रॉब्लम है वे सोरियासिस हेर सोरियास बहुत यह सोरियासिस ऐसा बयानक बिमारी है एक बार आने के बाद वह नहीं जाता अगर यह आया तो विंटर सीजन में बहुत सफर होता पेशन्ट तो यह सोरियासिस के लिए आपके पास क्या-क्या ट्रीक्मेंट्स हैं जैसे हम इनीशली हमने आटो इम्यून डिजीज के आपके बारे में अलोपीशे अरियाटर कावर किया था वैसे ही सोरियासिस कम ऐसे ही बिमारी में जो अपकी बॉड़ी खुद प्रेड्यूस कर रही है अगर कॉमन लेमें टर्म्स में किसी को समझाने के लिए बोल जिनों ने कभी सुना नहीं इसके बारे में यह हमारी स्कि देख एक पाते हैं पर हमको डस्की तरह नजराइ रहा नजराए वो सोरियासिस में यह cycle cut shot हो जाता है तो मेवी 4-6 days इसके वजे से skin build-up काफी होता है And yes, very correctly mentioned, because of the lack of sun actually in the winter seasons, Soryasis becomes more evident Now, Soryasis के लिए the best treatment would be के आप उसको regularly exfoliate करें लाक्टिक असिद गभिशनीग शंपू नायज शंपू एक यह जो किन को रिसर फेस करता है और और टार के प्रेपरेशन जाते हैं थोड़े ऐंटि फंगल केटकोनोजों प्रेशन जाते हैं यह शंपो रगुलर और दॉक्तर सुपरवाइज जाता है तो इसका मेंटेनन्स बहुत इंपॉर्टन है क्योंकि आपको यह याद अटना है कि सोरियस्स कंट्रोल किया सकता है सोरियस्स क्यों नहीं किया सकता वह ऐसी कंटिशन है जो आपके साथ हमेशा रहेगी आपको इसको मैंटेन करना है तो उसके मेजर्स यूजली आप घर पे करते हैं यूजली गो इन ख्लीनिंग दे एरिया और हाइडरीटिंग दे एरिया अच्छा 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 एड़ प्रिपरेशिंग आपके स्कैल्प को लगा कि आपके स्कैल्प वाश करते हैं दूसरे ट्रीटमेंट हमाई पास होते हैं फोटो थेरिपी फोटो थेरिपी पहुत पॉपिलर है क्योंकि इस सेफ एंड ज्यादा फीक्वेंटली करते हैं लोहों को काफी लॉंग- तो हम थोड़ी डिवाइस खर प्रेशिंग भी देते हैं जो लोग हुध से इंक रहीए ऐसा है सको identify करने में इसका लाइफ चले जाता पेशेंट का कंडिशन तोड़े सीरेश भी हो सकता क्या निबू ड्राय करता है तो वैसे कंडिशन में बुले तो आपके लिव लाइफ हॉस्पितल में वैसे पेशेंट भी अगर आये तो उसका सुरियास इसको कंड्रोल कर सकते हैं हां बिलकुल सीर मेरी एडवाइस यह आप सबसे पहले डॉक्टर के पास जाएं और करेक्ट डाइग्नोसिस आपके पास हो कि आपको अच्छली प्रॉब्लम क्या है आप जितना में इंटरनेट पर पढ़ लेंगे जितने भी साइंस आप कर लेंगे अब प्रोफेशनल इस नीडिट कि कि लाइन थित तो कि उनका हैरला सोर्यासिस की पाड़े से तो हमें उसको पहले रचान के कच करना पड़ेक्ट सोराइस काफी टाइम ट्रिगर्स की वज़े से आता है इवन इफ जेनिटिक आपकी फैमिली में है पर आपको प्रेजिन नहीं कर रहा है मगर आप कुछ ऐसा कर सकते हो जिसके वज़े से वह स्टार्ट हो जाए थांक्यू डॉक्टर जी बहुत सारे अच्छी बात बताएं हमारे प्रेक्शक महासाय के लिए तो यह है आज का अगले एपसोड पर फिर मिलेंगे थांक्यू साइनिंग आप इस पर दिकेश्वर